दोस्तों नमस्कार, मिरा नाम संजे मग्गू है और मौझूद है देश रोजानक के डिश्टल मीडिया मंच पर आजकल दिपेंदर हुड़ा घूम रहे हैं दिपेंदर हुड़ा एक रत में सवार होकर हर्याना का ब्रह्मन कर रहे हैं और इस ब्रह्मन के दोरान वो हर्याना सरकार से यहली कि जो भारती जंता पार्टी की आजकल की नायब सरकार है जो उत्राधीकारी के रूप में आये मनहुरलाल के उनसे जवाब मांग रहे हैं हरियाना के भारती जंता परटी के 10 साल की जो सरकार है उससे 15 सवालों पर 15 सुत्रों पर जवाब मांग रहे है दिपेंदर Χुड़ा और जो उनकी रध्यात्रा चल रही है जो उनका रोड शौ हो रहा है उसका नाम रखा गया है कि जवाब मांगता है हरियाना पूछता है हर्याना, दोस्तों जब जब भी चुनाव आते हैं, तो चुनाव के दोरान में इस प्रकार की यात्राएं, पद यात्राएं, रोड शो, बस यात्रा, रत यात्राएं सब चला करता है, और आपको ध्यान होगा कि 2019 का जब विधान सभा चुनाव हुआ था, तो उस चुनाव के अंदर जो उस समय के मुख्य मंत्री थे मनहुरलाल, वो पूरे हर्याना में एक रत लेकर घुमे थे, हर्याना एक, हर्यानवी एक का नारा देकर वो चुनाव मैदान में उतरे थे, 75 पार का नारा देकर के, वो चुनाव वो था 2019 का जिसमें कि कॉंग्रेस पूर पार का नारा दिया, हरियाना एक, हरियानवी एक की बात कही, मनोहरलाल बोल रहा हूँ, उस रत से गुंसता था, ये सब चलता था। लेकिन उसके जवाब में विपक्षी पार्टियां गुमसुम थी एक तरह से। और जब चुनाव हुआ तो चुनाव के बाद में चुनाव क परिणाव आया, चुनाव परिणाव के अंदर जो 75 पार के नारे के साथ रत यात्रा निकाली थी मनोहरलाल ने, वो 40 परटक गई। और कॉंग्रेस ने एक बहतरीन परदर्शन करते हुए उस चुनाव में 31 विधान सभा की सीटें जीत ली, 31 विधायक बन गए कॉंग्रेस और उस 2019 में जब लोगसभा का चुना हुआ था विधान सभा से पहले, तो हर्याणा की 10 की 10 सीटें भारतिये जंता पार्टी जीत गई थी, 54 परसेंट से ज़्यादा उनको वोट मिला था लोगसभा में, और जब विधान सभा का चुना हुआ तो विधान सभा चुनाव में वो हालात, नजरिया, नजराने, सब कुछ बदल गए, और अब जब 2024 की तैयारी है, जब 2024 में कॉंग्रेस ने 5 सीटें जीत ली और भारती जंता पार्टी 5 सीटें हार गई, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि क्योंकि भारती जंता पार्टी के 10 सांसत थे, 10 में से 5 रह गए और जिरो से 5 हो गए, इसलिए मैंने कहा कि कॉंग्रेस 5 जीत गई और बीजेपी 5 हार गई, इस चुनाव परिणाम के बाद में, जो लोगसभा का चुनाव परिणाम आया, न केवल हरियाना, बलकि पूरे देश के अंदर, खास कर कॉंग्रेस और विपक्ष के अंदर एक नए उत्साहा का संचार हुआ, चाए वो हरियाना हो, चाए वो उत्तर परदेश हो, चाए वो सूबे के देश के अन्य राज्य अन्य सूबे हैं, क्योंकि इस वीडियो में आपसे बात हरियाना की कर रहा हूं, तो हरियाना की बात आपसे करूंगा, अब हाला कि अभी तक भारती जन्ता पार्टी की तो कोई यात्रा वरा का कोई प्रोग्राम सामने नहीं आया लेकिन दिपेंदर हुड़ा ने शुरू कर दी यात्रा निकालनी और दिपेंदर हुड़ा की जो पूस्ता है हर्याना या हर्याना सवाल कर रहा है उसको लेकर के लोगों के जहन में एक नई बा सीटें आ गई यानि कि पिछली बार से 50 का 50 से भी ज़्यादा का उन्होंने इजाफा कर लिया तो पूरे देश के और हर्याना के कॉंग्रेसी दमा दम है ये तो है लेकिन मैं जो आपको बताने जा रहा हूं जो लोगों के जहन में सवाल है वो ये है कि यात्रा जो निकल रही है इस यात्रा के रती दिपेंदर हुड़ा क्यों है भुपेंदर हुड़ा क्यों नहीं है भुपेंदर सिंग हुड़ा के स्थान पर दिपेंदर सिंग हुड़ा को आगे करने की कॉंग्रेस की या हुड़ा परिवार की आखिर रन्नीती क्या है और क्या आने वाले जो पूरे हरियाना के अंदर सबसे बड़े मारजन के साथ चुनाव जीतें। दिपेंदर हुड़ा की जीत वो देश के अंदर भी जो पहली 50-40 जीत होंगी उनके अंदर दर्ज की गई। इस लिहाद से दिपेंदर हुड़ा और भुपेंदर हुड़ा और हुड़ा परिवार और कॉंग्रेस के होसले बुलंद हैं। इस हर्याना के जो चुनाव परिणाम जिसके अंदर कॉंग्रेस ने 5 सीटे जीती। उसके बाद आप यह मनें कि कुमारी सहलजा के अलावा जो बागी 4 सांसद हैं दिपेंदर हुड़ा सहीद। वो सभी हुड़ा परिवार दिपेंदर हुड़ा बुपेंदर हुड़ा के बगलगी रहते हैं उनके साथ रहते हैं और अगर आप देखें तो संसद के अंदर भी जिस प्रकार राहुल गांधी के नस्दीकी दिखाई देती है दिपेंदर हुड़ा के साथ में उससे भी अगर Congress को Majority मिल जाती है तो बतोर मुख्य मंत्री का चेहरा क्या देपेंदर हुड़ा होंगे क्या भुपेंदर सिंग हुड़ा को Congress पीछे करेगी ये बात इसलिए चल पड़ी है कि अगर आप कुछ पन्ने पीछे की तरफ पलटें तो बुपेंदर सिंग हुड़ा पर जो देश के ग्रह मंत्री अमिश शाह है वो लगातार निशाने कसते हैं अभी वो हाल ही में जब महिंदर गड़ आए तो महिंदर गड़ में उन्होंने बुपेंदर सिंग हुड़ा जी का नाम लेकर के दो-तीम बार कहा कि पाई-पाई का हिसाब लेकर आया हूँ कहने और उसके पीछे के अंदाज के पीछे जो बात होती है उस पर लोगों की निगाह जरूर जाती है उस पर लोगों का ध्यान जरूर जाता है और जो अमिश शाहने का कि पाई-पाई का हिसाब क्योंकि भुपेंदर सिंग हुड़ा पर भारती जंता पार्टी की सरकार ने, केंदर की सरकार ने, हरियाणा की सरकार ने अगर आपको ध्यान होगा तो शिकंजा कसा था EDCBI और तमाम एजनसियां उनकी income tax जांच कर रही है FIR दर्ज है उनके खिलाफ नयाईक आयोग तक बने धिंगड़ा आयोग हला कि वो धिंगड़ा आयोग की जो सिफारिश थी और धिंगड़ा आयोग पर भी जब पिछले दिनों आरोप लगे तो कईए हरियाना सरकार एक बर backfoot पर थी लेकिन पिछले दिनों उस धिंगड़ा आयोग को एक फिर से सरकार ने जीवन्त कर दिया हर्याना सरकार ने और केंद्र सरकार ने धिंगड़ा आयोग की सिफारिशों पर फिर से गौर करना शुरू कर दिया आपको ध्यान होगा कि वो सारा जो मामला था रवट वाडरा की लेंड डील और तमाम परकार के जमीन से जुड़े मामलों को ले करके था हलाकि बीच में जब बात आई और रवट वाडरा को क्लीन चिट मिली आपको ध्यान होगा वो भी जो राजनीती में रूची रखते हैं राजनीती घटना करम को जो नजदीक से देखते हैं तो आपको ध्यान होगा कि रबट वाडरा और जो DLF की लेंड डील ये थी जिसमें धिंगरा आयोग ने जाच भी की और जो राजनीतिक गरियारों में जो चर्चाएं रही कि जब DLF की तरफ से चंदा दिया गया और उसके बाद में वो सारा खिल हुआ लेकिन लोकसभाज चुनाव के दौरान और उसके बाद में एक बार फिर से धिंगरा आयोग का सक्रिय करना उसकी रिपोर्ट्स को लागू करवाना उसके बाद में हुड़ा साब के जो नजदीकी लोग हैं उन पर शिकंजा कसना और अमिश शादवारा हरियाना के जो नेता हैं उनके द्वारा गाहे बगाये हुड़ा साब को टारगेट करना इन सब को देखते हुए ऐसा लगता है कि जैसे कॉंग्रेस ने या हुड़ा परिवार ने खुद ये मन बना लिया हो कि अगर कहीं सरकार भुपेंदर सिंग हुड़ा पर किसी प्रकार का कोई शिकंजा कसे या भुपेंदर सिंग हुड़ा पर किसी प्रकार की आंच आए त इसके पीछे भी आप मान करके चलें कि कोई यही रनीती है। कि अगर कुछ ऐसा होगा तो क्योंकि डिपेंदर हुड़ा की कॉंग्रेस जलों में स्विकारिता तो पहले से है। दिपेंदर हुड़ा यू थाई करना है मैंने आपको बताया हाला कि भुपेंदर हुड़ा खुद भी जो भुपेंदर सिंग हुड़ा है वो खुद भी सौफ्ट सोमय लोगों के साथ उनका जो वैवार वरताव अच्छा होता है लेकिन दिपेंदर हुड़ा उनसे भी दो किया करते हैं कोशली की जीत जो उनकी लोगसभा में हुई भले ही वो दो वोट से जीते लेकिन 76,000 के आंकड़े को और दो वोट प्लस लेकर करके आना जाद 76,000 की हार थी उसको वहां तक जीत में ले आना ये दिपेंदर हुड़ा ने बता दिया कि मैं ये कर सकता हूँ और आप मान करके चलें कि जो यात्रा चल रही है स्यात्रा का राजनितिक जो विशलेशक हैं वो अनुमान लगा रहे हैं कि स्यात्रा का उद्देश्य यही है कि दिपेंदर हुड़ा को पहले से ही फेस बना दिया जाई अगर कहीं ऐसा चलता है भुपेंदर सिंग उड़ा पर अगर किसी प्रकार की कोई आच आती है या सरकार की तरफ से कुछ ऐसा होता है या कॉंग्रेस की जो इंटर्नल जो पॉलिटिक्स है उस सबसे उबरने के लिए भी कॉंग्रेस अला कमान बजाए भुपेंदर गांधी वाडरा और राहुल गांधी खासकर क्योंकि अब राहुल गांधी और प्रियंका के हाथ में कमान है तो दिपेंदर हुड़ा वैसे उनके क्लोज है इन सब को देखते हुए क्योंकि राजनिति घटना करम बड़ी तेजी से बदला करता है अभी हाल ही में राव दान सिंग पर कल जो रेड शुरू हुई थी 17 घंटे की रेड हुई अगले वीडियो में आपसे बात करूंगा और रेड तो खतम हो गई लेकिन इडी की रेड कई संदेश दे करके गई है अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि भुपेंदर सिंग उड़ा के लिए क्या चेताव नहीं है उस एड रेड से लेकिन इसमें आप ये मान करके चलें कि इन सब को देखते हुए अगर भुपेंदर सिंग उड़ा पर किसी इस भी प्रकार की कोई आँच आती है या कोई कॉंग्रेस के इंटर्नल पॉलिटिक से चलते कुछ होता है या फिर कहीं ऐसा लगता है कि भुपेंदर हुड़ा को अगर मुख्यमंत्री का चेहरा घोशित करके या मुख्यमंत्री बनाने के बाद में कुछ सरकार की तरफ से सेंटर गॉर्नमेंट की तरफ से बीजेपी की तरफ से सरकारी एजेंसी की तरफ से किसी प्रकार का कोई अलग चक्र चले तो उस तिती में इसी भी प्रकार से बैक फुट पे न जाना पड़े और इसी को देखते हुए ही दिपेंदर हुड़ा को चुनाव से तीन महीने पह करने के पीछे कॉंग्रेस की उड़ा परिवार के को यही रणनीती है आपको कह लगता है कि क्या दिपेंदर हुड़ा भी हर्याना की राज नीती में अपनी स्विकारता उसी प्रकार कर लेंगे कॉंग्रेस जनों में खासकर जैसी भुपेंदर सिंग हुड़ा की है कमेंट